प्रेंद्स हमारे पिछले वीडियो लेक्चर में जो उमने देखा पैरललेक्स मेंधर्ड उसी के बेश्ट के उपर तोड़े वी आर गोईं टो बीसी तू इलस्ट्रेशन फ्रम आवर टेक्स्बूक अली उसके अंदर हम जो टेक्निक यूज करेंगे वह फाइंड करेंगे डिस्टंस बिट्विन टू सेम प्लैनेट फ्रम दे अर्थ मतलब सबस मुझे यह प्लैनेट है उसका डिस्टंस अर्थ के उपर से फाइंड करना है तो जैसे वीडियो लेक्चर में समझाया तो थीटा इस यह अर्थ का जो भी डिस्टंस आपको दिया है इस गीवन इन टैक्स को दैट इस वीज इकोल टू 1.276 इंटू 10 रस टू 7 मीटर एंड थीटा इस गीवन एंगल सब्देंड एट दे प्लैनेट विच इस गीवन इन तंस ओफ थीटा इस इकोल टू 1 डिग्री 54 मिनिट्स इ उसके लिए हम 114 इंटू 60 करेंगे विच इस सेकेंड तो यहां पर क्या मिलेगा हमें 114 इंटू 60 सेकेंड अब हमारे लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा 1 सेकंड इस इकोल टू 4.85 इंटू 10 रस टू माइनस 6 रेडियन तो यूनिटरी मेथड चे अगर मैं फीटा क वेल्यू फाइंड करूंगा गाइस तो मुझे मिलेगा 114 इंटू 60 इंटू 4.85 इंटू 10 रस टू माइनस 6 विच विच विल कम आउट इस 3.32 इंटू 10 रस टू माइनस 2 रेडियन अभी जैसे का फॉर्मिला था सो बेजिक फॉर्मिला वस थीटा इस एकवल टू आर्क अप रेडियस तो वह फॉर्मिला होता है बी अपॉन एस यहां मुझे एस का वेल्यू फाइंड करना है विच इस दर डिश्टन्स विट्विन प्लैनेट एन अर्थ तो उसको में सब्जेक बनाऊंगा तो एस इस एकवल टू बी अपॉन थीटा यहां पे मिलेगा मुझे उसके बाद 1.276 x 10 raise to 7 upon 3.32 x 10 raise to minus 2 तो उसको आगे simplify करोगे then we are having 3.84 x 10 raise to 8 meter तो यह बात हुई 2.3 मतला हमें कोई भी distance दिया है या तो distance find करना है या तो फिर arc find करना है या तो theta find करना है so we can find any one of the three values यहां पे क्या find करना था मुझे यह वाला s distance जो हमने b by theta पर से किया तो इसको किसकी अलग तरीके से लिखते हैं यह formula को यह में थोड़ा hint दे दू आपको we want to find the distance so s is equal to b by theta अगर suppose मुझे theta ढूणना है guys तो theta is equal to b by s करूँगा और suppose मुझे b ढूणना है तो b को मैं subject बनाऊंगा so जिसको मैं बोलूँगा s into theta now mind well one thing यहां पे textbook में यह जो distance है उसको capital d चैसा consider कर रहे है that is also you can denote distance by any means you can put x also any variable you can put in our textbook it is mentioned as a capital d understand जो मैंने यहां पे distance s लिया है so it is mentioned as a capital d one of the same thing कोई फरक नहीं है दूसरा now moving towards illustration number 2.4 जिसमें इसका parallax method का दूसरा use finding diameter of any other planet from the earth मतलब मुझे यह linear diameter find करना है guys तो मैंने आपको समझाया था linear diameter is equal to angular diameter into distance तो linear diameter d है यह distance आपको s है angular diameter theta है तो सबसे पहले theta is equal to 192 seconds आप अच्छे जे notice करो guys अगर single tick है single tick तो इसको मैं denote करूंगा as a minute double tick है तो double tick को मैं denote करूंगा as a second यह खास अपने दिमाग में आप लोग धियान में रखना तो 1920 double tick है so I will consider this as a second तो 1920 into 4.85 into 10 raise to minus 6 आगे आप subject बना होगे तो आपको मिलेगा 9312 into 10 raise to minus 6 which is 9.3 वा ground करके मैंने लिखाए guys into 10 raise to minus 3 radial S जो है जो हमारी textbook में उसको capital D बोला है मैंने जैसे पहले बताया तो S आपको दिया है 1.496 into 10 raise to 11 which is the distance we want to find linear diameter so linear diameter is equal to distance into angular diameter इसको अगर subject बनाऊंगा so 9.31 into 10 raise to minus 3 into 1.496 into 10 raise to 11 is equal to 1.39 into 10 raise to 9 meter so जो मुझे मिल गया diameter of the sun ओके तो इसकी हिसाब से हम ये parallax method के numerical करेंगे guys very easy खाली एक चीज आपको समदने का सम में क्या पूछा है और हमें क्या ढूंडना है और theta को as a radian कैसे express करने का that's it अगर ये आपको पता चल गया देन ये सारे numerical easy है thank you very much